Very good evening my dear students. सभी बेचैन हैं, जितना इंतज़ार आपको उतना ही हमको। लेकिन यहाँ पे हम बहुत अपने आप को कूल कर सकते हैं। कुछ बातों का अगर ध्यान रख लें तो देखिए RESULT 26 क्या थर्टी तक भी अभी उम्मीद नहीं लग रही। 26 तक तो आना ही नहीं है। 26 ऑफ अक्टूबर तो एनटीए ने बोल दिया, अब उसके आगे कब आएगा हम कोई नहीं जानते। तो जो चीज़ हम जानते ही नहीं उस पर ज़्यादा बात करना अब ठीक नहीं है। तो अब यहाँ पे देखिए आपके 600 के ऊपर मार्क्स आ रहे हैं तो आपको गवर्नमेंट सीट मिलेगी ही मिलेगी। 590 के ऊपर भी मोस्ट प्रोबेबली मिलेगी। लेकिन किस स्टेट में, मान लो मैंने कह दिया 600 के ऊपर आ रहे हैं तो गवर्नमेंट सीट मिलेगी, अगर कोई बच्चा हिमाचल प्रदेश का है तो उसको तो 580 प्लस पे भी मिलेगी। तो सबका स्टेट अलग-अलग है, इस पे बात करना अभी उतना उचित नहीं है। हम आपको एक गाइडेंस बहुत मोटी-मोटी ये दे देते हैं कि लास्ट ईयर जो भी आपके स्टेट का कट ऑफ गया है उसमें आप 20 मार्क्स तो हटा के रख लीजिए, उससे जो भी गया 2020 का कट ऑफ 20 मार्क्स नीचे पे आपको गवर्नमेंट सीट मिलेगी मिलेगी। तो एक तो ये हो गया अपने आप को एनालाइज करने का, RESULT से पहले आप RESULT जान सकते हैं। दूसरा, जो लोग बाउंड्री लाइन पे है, मान लो 25 मार्क्स हो सकता है 25 वालों को भी 25 कम मार्क्स पे मिल जाए, 30 कम वालों को भी मिल जाए। तो अब इसको कहते हैं बाउंड्री लाइन। अब यहाँ पे दो रास्ते आते हैं, अगर आपने नहीं हुआ सिलेक्शन, फिर से आपने ड्रॉप करना है, क्योंकि आप जान रहे हैं कि जो 716 मार्क्स लाया है बच्चा वो ड्रॉपर है। पिछली बार 29,000 रैंक थी उसकी, और इस बार हो सकता है फर्स्ट आ जाए, सेकंड आ जाए, थर्ड आ जाए, गॉड नोस, टॉप 5 में तो आ ही जाएगी रैंक। तो मैं ये नहीं कह रहा कि मैं <laughs> आपको प्रेरित कर रहा हूँ कि ड्रॉप करो, मैं बता रहा हूँ अगर ड्रॉप करना है तो आप थोड़ा पढ़ने की कोशिश करें। मैं जानता हूँ कहना बहुत आसान है यहाँ से, लेकिन करना बहुत टफ होता है कि अभी RESULT जब तक नहीं आएगा मन नहीं लगता। लेकिन कहते हैं ना, सिकंदर वही बनता है जो कुछ बुरे वक्त में भी करने की ठान लेता है। तो अभी से पढ़ना थोड़ा थोड़ा माइंड मेकअप करें, पढ़ना स्टार्ट करें। ये मान के 50% चांसेस हैं कि हो जाएगा, 50% चांसेस हैं कि नहीं होगा। तो ये मान के आप मेहनत करना स्टार्ट कर दोगे, बाई चांस नहीं हुआ, भगवान करे हो, लेकिन मैं प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ, नहीं हुआ तो आपको दुख कम लगेगा, आपको धक्का कम लगेगा। और आप मान के दूसरे तरी-, तरीका क्या, आप मान के बैठे हैं कि मेरा हो ही जाए, हो ही जाए, और उसमें नहीं हुआ तो फिर आपको फिर आगे पढ़ने में बहुत टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि माइंड मेकअप आपने करना है। और जिनके बहुत कम मार्क्स आ रहे हैं, 200 आ रहे हैं, 300 आ रहे हैं, तो अब उनको तो पता ही है कि करना क्या है। तो RESULT का वेट, RESULT एक फॉर्मेलिटी आएगा तब आएगा, लेकिन आपको तो पता ही है कि what you have to do.
हाँ, ये जो स्लॉट है 530 से लेकर और 580 मार्क्स के बीच का, यहाँ पे बहुत बेचैनी होगी, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन मैंने जो बताया वो करने की कोशिश करें। और my dear students, आपके पास ओएमआर है, आप थोड़ा एनालाइज कर लीजिए, आप एक अच्छी पोजीशन में इसमें कुछ डिसाइड करके थोड़ा मन को शांत करें, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, चलती रहती हैं, हर साल चलती हैं। हम यहाँ से बताते भी हैं, लेकिन हमें ये भी एहसास रहता है कि बात एक तो इन्फॉर्मेशन देना भी ज़रूरी है और दूसरी तरफ मन को थोड़ा शांति देना भी ज़रूरी है। जानते हैं आप थर्मोडायनेमिक्स, क्योंकि एक चीज़ से कभी कुछ चलता नहीं है। एंथैल्पी कहती है बॉन्डिंग, यानी कि साहस दो, ग्रेविटी दो, दम दो, और एंट्रोपी कहती है कि पूरा ब्रेन में नॉलेज एनर्जी भर दो, और टेम्परेचर दोनों चीज़ें डिसाइड करता है। तो दोनों ही चीज़ें ज़रूरी हैं, इन्फॉर्मेशन भी ज़रूरी है और धैर्य भी ज़रूरी है। बच्चा लोग, इस वक्त सबसे बड़ी चीज़ है धैर्य की। धैर्य होगा तो analysis अच्छी होगी। तो मेरी सारी की सारी दिल से शक्ति, दिल तो दिमाग से सारी बात और आपका साथ मैं पूरा बना हुआ हूँ, एक एक बात भी बता रहा हूँ और सबसे पहले कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़ा धैर्य ज़रूरी है। All the best, bye my dear students.